Radhe Radhe. सब्सक्राइब कीजिए सुनीता खोखर चैनल को, बेल आइकन दबाइए, कान्हा जी की वीडियो की नोटिफिकेशन पाइए।
Radhe Radhe, Sunita knitting में आपका बहुत बहुत स्वागत है। हमने ये तीन शेड की ऊन ली है जो कि मेरे पास बची हुई ऊन है, kanha ji ki Dress से बेबी ऊन बची हुई है। तो इससे मैं एक नंबर से दो नंबर कान्हा जी को ड्रेस आ जाए ऐसी ड्रेस बनाऊंगी। और ये मुझे जल्दी से बना के अपनी फ्रेंड को देनी थी, तो इसलिए मैंने सोचा क्यों ना ये तीन कलर की बना लें। और ये ड्रेस बहुत ही इजी तरीके से बनेगी और आप बहुत ही जल्दी बना लेंगे, ठीक है। तो हम सबसे पहले, और थोड़ा आजकल लूज़ ड्रेस पहनाना चाहिए वैसे भी कान्हा जी को, क्योंकि हम डबलिंग करते हैं और बहुत उनको खींच कर पहनाने में बहुत दिक्कत होती है। क्योंकि मेरे पास भी कान्हा जी है, जब मैं थोड़ी सी भी, थोड़ी मेरी ड्रेस छोटी हुई तो मेरे को बहुत दिक्कत होती है उनको खींच कर पहनाने के लिए। तो आप थोड़ा लूज़ बनाएंगे तो आपको भी पहनाने में ईजी होगी और कान्हा जी को तो आराम मिलेगा ही, है ना। तो हम सबसे पहले इस तरीके से चेन बना लेंगे, एक दो तीन चार, हम चौदह चेन बनाएंगे। तो जैसे कि मैंने बताया था, आप ग्यारह या बारह नंबर, सॉरी ग्यारह या दस नंबर से आप बनाना चाहें तो बना सकते हो। तो ये मेरे ग्यारह नंबर का क्रोशिया, ये मैंने दस नंबर का क्रोशिया लिए, इसी से मैं बना रही हूँ। तो ये मैंने बना ली है चौदह चेन। तो आप देख सकते हो, मैं आपको इस तरीके से उंगली पे लगा के दिखाती हूँ कि कितना लूज़ है, देखिए, है ना। तो कान्हा जी की तो नेक बहुत पतला सा होता है, तो ये बहुत इजी रहेगा पहनाने में, क्योंकि जब भी हम ड्रेस को पहनाते हैं तो नेक खींचता है, ऐसे जब हम बाजू को लाते हैं, खासकर फ्रंट ओपन जो लोग पहनाते हैं। अगर बैक ओपन पहनाना है तो आप आराम से कम चेन में भी कान्हा जी को ड्रेस पहना सकते हैं। तो ये फ्रंट ओपन में ज़्यादातर बनाती हूँ, इसलिए मेरी ड्रेस थोड़ी सी लूज होती है। तो देखिए चौदह मैंने चेन बनाई है और मैं यहाँ से एक दो तीन, तीसरी चेन में डबल क्रोशिया लूँगी। ये ड्रेस मैं डबल क्रोशिया से बना रही हूँ, डबल क्रोशिया बहुत लंबा नहीं लेना, चाहे तो आप, आप डबल क्रोशिया भी ले सकते हो, लेकिन मैं डबल क्रोशिया ही ले रही हूँ। तो मैंने तीसरी चेन में डबल क्रोशिया लिया और उसके बाद में हर चेन में से दो दो बार डबल क्रोशिया लूँगी, एक और ये दो। फिर अगली चेन में एक और ये दो। तो टोटल ये हमारी बारह चेन है जिसमें से हमने स्टिच लेनी, क्योंकि चौदह ली थी तो तीसरी में लिया, दो हमने छोड़ दी यहाँ पर, ठीक है ना। तो इस तरीके से हम बीच में सब में एक एक, सॉरी दो दो डबल क्रोशिया लेते हुए लास्ट वाली जो चेन है इसमें सिर्फ हम एक डबल क्रोशिया लेंगे। तो ये देखिए हमने इस तरीके से यहाँ पर तो एक डबल क्रोशिया लिया था, तो ये किनारे पे जो हमने दो चेन ली थी इसको नहीं गिनेंगे, सिर्फ ये जो हमने एक डबल क्रोशिया लिया उसको हम गिन रहे हैं, यानी कि यहाँ पर ये चेन, ठीक है। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अट्ठारह उन्नीस बीस इक्कीस, ठीक है ना, क्योंकि हमारी चौदह चेन थी, यहाँ पर एक ली और यहाँ पर एक ली, और जो बीच में दस चेन है उसमें से हमने हर एक में दो दो लिया, तो बीस इक्कीस बाईस, क्योंकि यहाँ दो चेन छोड़कर तीसरी में लिया था, ठीक है। तो बारह चेन हुई ना, तो उसमें से हमने ये लिए स्टिच, ये लास्ट वाली चेन में हम एक बार लेंगे, तो टोटल ये हमारी बाईस स्टिच हो गई है, ठीक है। ये हमने लास्ट में एक ली, ठीक है। अब यहीं से हम वापस होंगे, एक चेन ले लेते हैं इसको, और ठीक फर्स्ट चेन में से यहाँ पर इसको एक ही मानेंगे सिंगल क्रोशिया, एक सिंगल क्रोशिया, अगली चेन में जाएंगे और दूसरा सिंगल क्रोशिया लेंगे, लेकिन जो तीसरा चेन है उसमें हम दो बार सिंगल क्रोशिया लेंगे, एक और ये दो, ठीक है। तो हर तीसरी चेन में हम दो बार सिंगल क्रोशिया लेंगे, एक दो और ये तीन, तीसरी में हम दो बार। ये मैं एक नंबर से दो नंबर कान्हा जी के लिए बना रही हूँ, क्योंकि वो एक नंबर के लेकिन बहुत लूज़ पहनाते हैं, इसलिए मैं इसे एक से दो ही बना रही हूँ, जिससे वो आराम से पहना सकें खुल। अगर आप एक नंबर कान्हा जी के लिए फिटिंग में चाहिए आपको तो आप जीरो से एक नंबर कान्हा जी की ड्रेस देख के बना सकते हो, ठीक है ना। तो मैं हर तीसरी चेन में दो दो बार स्टिच लूँगी। तो इस तरीके से हम बनाते हुए यहाँ पर आ गए और लास्ट वाली चेन में से हम एक सिंगल क्रोशिया लेंगे। तो टोटल हमारी जो है सात स्टिच बढ़ गई, जिससे ये उनतीस हो गई चेन स्टिच। ये जो आएगी चेन आप गिन लीजिएगा इस तरीके से उनतीस हो गई है। अब हम इसमें बाजू को अलग करेंगे, तो यहाँ पर एक चेन बना लेंगे और यहीं से हम बाजू को अलग करेंगे। तो यहाँ पर हम एक चेन और बना लेते हैं, क्योंकि हमें डबल क्रोशिया से बनाएंगे, जिससे बाजू लूज भी बन जाएगी, अच्छे से पहनाने में इजी। क्योंकि कभी भी हम पहनाते हैं फ्रंट ओपन तो ऐसे खिंचाव आता बाजू में डालने के, बहुत खिंचाव। तो ये अगर छोटी होगी तो आपको डालने में ईजी नहीं रहेगी, इसलिए फ्रंट ओपन अगर आपको बनानी तो आपको बाजू लूज बनानी पड़ेगी। अगर आप इस तरीके से ड्रेस को पहनाते हैं तो बिल्कुल ईजी हो जाता है बना पहनाना। अगर पीछे की तरफ आप डोरी लगाते हो तो ज़्यादा, जैसे फ्रंट ओपन का मेरे पास काफ़ी आता है, इसलिए मैं इसे लूज़ बना रही हूँ, जिससे फ्रंट ओपन आराम से पहना सकें, ठीक है। तो यहाँ पर हमने दो चेन लिए, लेकिन इसे स्टिच नहीं करेंगे। अगर आप तीन ले लोगे तो स्टिच मानेंगे, लेकिन मैं इसको नहीं मान रही हूँ, इसलिए मैं इसे फर्स्ट चेन में डबल क्रोशिया लूँगी एक बार। तो एक स्टिच हम इसे गिनेंगे, एक दो तीन और ये चार, चार पर मैंने डबल क्रोशिया ले लिया है, ठीक है। रेडीमेड में आप इसी चीज़ को बनाएंगे तो बहुत खुली खुली होती है।
क्योंकि वो बहुत ड्रेसेस बनाते हैं इसलिए बहुत लूज़ लूज़ हाथ चलाते हैं, इसलिए वो ड्रेसेस बहुत बड़ी लगती है। और वही हम घर में अपना थोड़ा सा डबल क्रोशिया की स्टिच छोटी बनाते हैं तो हमारी ड्रेस छोटी लगती है। तो चलिए ये हमारी उनतीस थी, चार में यहाँ लूँगी फ्रंट में, चार यहाँ लूँगी, छः छः की बाजू छोड़ूँगी तो छः और चार दस, दस यहाँ बीस हो गई, पीछे मैं नौ रखूँगी, सीधा सा हिसाब है हमारा, ठीक है। तो मैंने यहाँ चार डबल क्रोशिया ले ली, यहाँ से मैं छः छोड़ दूँगी, एक दो तीन चार पाँच छः, सातवें चेन में मैं यहाँ से नौ डबल क्रोशिया बनाऊँगी, ठीक है ना। सीधा सा हिसाब हो रहा है, चार और छः दस हो गया, और उनतीस से यहाँ पर भी दस हो गया, बीस, और ये पीछे की नौ डबल क्रोशिया उनतीस। इस तरीके से हमारा हिसाब बिल्कुल ठीक बैठ रहा है। तो ये हम इस तरीके से नौ डबल क्रोशिया बनाएंगे और ये नौ, ये देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। तो ये आराम से आपकी दो नंबर कान्हा जी को भी आएगी, ठीक है ना। एक दो तीन चार पाँच छः छोड़कर सातवीं चेन में हम यहाँ पर डबल क्रोशिया, और इस तरीके से यहाँ पर भी हमारी चार हो जाएगी, दो स्टिच, तीन और ये लास्ट में चार। ये बन गई हमारी चोली, तैयार हो गई है, ठीक है। ये देखिए जब पहनाएंगे तो आप थोड़ा सा ऐसे रखना तो फिटिंग आ जाएगी। देखिए आप ऐसे पहनाइए चाहे ऐसे पहनाइए, तो ये हमारी चोली बनके तैयार है। तो ये देखिए हम इसे फ्रंट ओपन बनाएंगे, जो पहनाने में थोड़ा इजी रहे इसलिए। अब यहीं से हमारा घेरा शुरू हो जाएगा। यहाँ पर हम दो चेन लेंगे और इस तरीके से यहीं से घेरे को बनाना शुरू कर देंगे, या फिर आप एक सिंगल क्रोशे की लाइन बना लीजिए जिसमें कि आप डोरी डालेंगे, ठीक है, क्योंकि इसमें से तो डोरी डलेगी नहीं, ठीक है ना। डाल सकते हो ऐसा नहीं कि, तो यहाँ पर आपका ये इस तरीके से डोरी डलेगी आपकी, ठीक है। तो यहाँ पर हम ऐसे यहीं से वापस हो जाते हैं और एक सिंगल क्रोशे की लाइन बना लेते हैं जिससे कि आप डोरी भी डाल सकें, ठीक है ना। तो हर चेन में से मैं एक एक बार सिंगल क्रोशिया ले लेती हूँ, इसके अंदर से हम डोरी डालेंगे, ठीक है ना, जो सिंगल क्रोशिया, उसके बाद हमारी जो है नीचे से घेरा बनाना शुरू कर देंगे। तो देखिए हमने इस तरीके से सिंगल क्रोशिया बना लिया है, तो और चोली हमारी लंबी हो गई है सिंगल क्रोशिया बनाने से, देख रही हो ना। लेकिन हम जब इसके अंदर से डोरी डालेंगे तो ये कमर पे फिटिंग हो जाएगी, चोली हमारी इतनी ही रहेगी। तो ये घेरे का एक तरह से हिस्सा हो जाएगा। अब यहाँ से हमने क्या करना है, तीन चेन ले लिया और उससे अगली चेन में हम इस तरीके से डबल क्रोशिया लेंगे। तो हर चेन में से दो दो बार डबल क्रोशिया लेंगे हम इस तरीके से, और जो लास्ट वाली चेन है उसमें हम एक ही डबल क्रोशिया लेंगे। तो हर चेन में से दो दो बार ले लेते हैं। तो देखिए हर चेन में से दो दो बार डबल क्रोशिया ले लिया और लास्ट वाली चेन में हम एक बार डबल क्रोशिया लेंगे। अब यहाँ पर एक दो चेन ले लेंगे, यहीं से वापस हो जाएंगे और फर्स्ट चेन में से एक बार लेना ही हमने तो एक ही बार लेंगे डबल क्रोशिया, और दूसरी चेन में हम दो बार डबल क्रोशिया लेंगे, एक और ये दो। फिर अगली तीसरी चेन में एक बार लेंगे और चौथी चेन में दो बार, यानी कि एक चेन छोड़कर दूसरी चेन में हम दो बार डबल क्रोशिया लेंगे। जैसे हमने पहले हर एक में लिया था, अब हम एक चेन छोड़कर दूसरी में, जैसे हमने यहाँ दो लिया तो यहाँ एक लेंगे, फिर दो, फिर एक, फिर दो, इस तरीके से हम पूरा राउंड लेंगे। तो देखिए हमने दो राउंड ले लिए। अगर आपको छोटा बनाना है तो आप इसके बाद ही जो मैं दो शेड का डिज़ाइन बनाने वाली हूँ वो आप शुरू कर सकते हो, और जीरो नंबर के लिए एक नंबर के लिए बना रही हूँ, जब भी आप दो राउंड के पास शुरू कर सकते हो, ठीक है। लेकिन ये हम थोड़ा सा बड़ा बना रहे हैं क्योंकि उनको बड़ी ड्रेस अच्छी लगती है। जैसे दो नंबर कान्हा जी के लिए तो मैं तीन राउंड लेके फिर अपना डिज़ाइन बनाऊंगी। इसी तरीके से आप बड़ी ड्रेस में जैसे जैसे घेरे आपके बड़े होते जाएंगे और बाद में आप वो डिज़ाइन का बॉर्डर बना दीजिएगा, ठीक है। इस तरीके से आपको करना है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगी, अभी मैंने एक चेन छोड़कर दूसरी में डबल लिया है। अब मैं दो चेन छोड़कर तीसरी चेन में दो स्टिच लूँगी डबल क्रोशे के। जैसे मैं पहली में एक ले लिया, फिर दूसरी में एक ले लिया, और जो तीसरी चेन है उसमें मैं दो बार डबल क्रोशे लूँगी, एक और ये दो। तो हर दूसरी तीसरी चेन में हम दो दो स्टिच लेंगे, इस तरीके से हमारा घेरा बनेगा। तो ये देखिए इस तरीके से हमने तीन राउंड का अच्छा बड़ा घेरा बना लिया है, जो कि हमारी आराम से दो नंबर कान्हा जी के लिए भी बहुत सही है। देखिए खुला हमने बनाया। तो ये जब हम इस तरीके से बनाते हैं तो ऐसे खिंचाव आता है, इसलिए हम बाजू लूज़ बनाते हैं इसमें, ठीक है। तो ये जो भी धागे आप इसको तो यहाँ से दब ही जाएगा हम बनाएंगे, बाकी आप इसको भी इस तरीके से, आपको अगर येलो बना पूरा रखना है तो आप इस तरीके से भी रख सकते हो, सुंदर लग रहा है, कोई आउटलाइन की ज़रूरत नहीं है। अब हम ग्रीन कलर ले लेंगे, इससे बनाएंगे। तो मैं यहाँ से शुरू करूँगी फर्स्ट चेन में से। तो ये मैंने ऐसे ले लिया, ठीक है ना। इसको आप ऐसे दबाते हुए जाइए। तो यहाँ पर मैं एक दो तीन चेन लूँगी, ठीक है। और उसी चेन में से जहाँ से हमने लिया यहाँ पर एक डबल क्रोशिया ले लूँगी। तो मैंने यहाँ पर डबल क्रोशिया ले लिया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, एक चेन छोड़कर दूसरे में ये स्टिच लेनी है। कैसे लेना है, ये धागा मैं दबा रही हूँ पीछे से ना, एक डबल क्रोशिया और इसी में दूसरा डबल क्रोशिया।
तो ये दो डबल क्रोशिया होगा। फिर एक चेन छोड़कर, तो एक चेन छोड़कर दूसरी चेन में मैं मतलब स्लिप कर रही हूँ, मैं इसको ले ही नहीं, बना ही नहीं रही हूँ, डबल क्रोशिया ले रही हूँ ऐसे, एक डबल क्रोशिया और दो डबल क्रोशिया, ठीक है। एक चेन छोड़कर दूसरी चेन में दो बार डबल क्रोशिया बनाते हुए मैं इस राउंड को पूरा करूँगी। तो देखिए हमने इस तरीके से बना लिया है और धागे को कर दिया कट, क्योंकि अब हम लगाने वाले रेड कलर। तो इसलिए मैंने आपको कहा था अगर आपको घेरा कम चाहिए तो आप दो राउंड के बाद ये डिज़ाइन शुरू कर सकते हो। तो देखिए हमने यहाँ से बनाना है और ये देखिए यहाँ से हम इस तरीके से हुक डालेंगे और यहाँ से धागा लेके, और ये देखिए अगर आपको नोट नहीं बांधना तो इस तरीके से आप इसको घुमा दीजिए धागे को और फिर एक चेन ले लीजिए, ठीक है। अब यहाँ पर हम एक चेन ले चुके हैं, दो और ये तीन, तीन चेन ले लिया हमने। और ये जो हमारी दो स्टिचेस के अंदर से हम चार बार डबल क्रोशिया लेंगे, एक, दो, तीन और ये चार, ठीक है। चार बार हमने ले लिया इस तरीके से और इसको थोड़ा लूज छोड़ेंगे। और यहाँ पर देखिए एक, दो, तीन, चार, ये जो लास्ट में था हमारा चेन थी, इसके अंदर से हमने यहाँ से इस धागे को लेके ऐसे आना है। तो ये आपस में इस तरीके से फ्लावर की तरह हो जाएगा। और यहाँ पर एक, दो, तीन और ये चार चेन हम ले लेंगे। और फिर ये देखिए अगली जो ये दो स्टिच है इसके अंदर से सेम हमने इसी तरीके से फिर बनाना है, एक डबल क्रोशिया, दो डबल क्रोशिया, तीन डबल क्रोशिया, चार डबल क्रोशिया और इसे लूज करेंगे। और यहाँ से जो पहला है यहाँ से इस तरीके से इसको खींचते हुए ऐसे लाके एक चेन ले लेंगे, ठीक है। फिर एक चेन ले चुके हैं, दो, तीन, चार चेन लेंगे और फिर इस तरीके से अगली में चले जाएंगे। ऐसे हमने बस फ्लावर बनाते जाना है, एक, दो, तीन, चार, चार डबल क्रोशिया लिया, इसको लूज छोड़ा और जो ये पहला वाला यहाँ पर डबल क्रोशिया यहाँ पर इस तरीके से चेन में डालकर और इसको स्टिच को ऐसे स्लिप स्टिच लेते हुए यहाँ पर चार चेन बनानी है आपने, ठीक है। तो ये आपके ऐसे फ्लावर आएंगे जो देखने में बहुत सुंदर लगेंगे। बस इस तरीके से हमने बना लेना है। तो देखिए इस तरीके से हमने फ्लावर बनाते हुए यहाँ पर आखिर में आ गए हैं, ठीक है। तो चार बार हमने यहाँ पर भी डबल क्रोशिया लिया है।
और इस तरीके से एक, दो, तीन, चार, जो चौथी चेन है यहाँ से ऐसे क्रोशिया डाला और इसको खींच कर यहाँ ले आए। और यहाँ पर हम एक, ये देखिए धागा, इसको हम दबा लेंगे इस तरीके से, दो, और यहाँ पर बस हम एक डबल क्रोशिया लेके इस तरीके से धागे को कट कर देंगे। अगर आपको आउटलाइन लगा करनी है रेड से तो आप इस तरीके से आउटलाइन रेड से कर सकते हैं, लेकिन मुझे लग रहा है कि ये सिंपल इस तरीके से जैसे येलो बीच में आ रहा है पूरा ड्रेस प्लेन और चारों तरफ फ्लावर आ रहे हैं और ऊपर जो कैप आएगी उसमें भी हम इस तरीके से छोटी सी कैप बनाएंगे। तो आउटलाइन नहीं करेंगे तो ज़्यादा सुंदर लग रही है, सिर्फ यहाँ पर डोरी आप लगा दीजिए, ठीक है ना। तो देखिए हमने इस तरीके से क्रोशे की एक लंबी डोरी बना के तैयार कर ली है। और ये देखिए जो मैंने आपको यहाँ पर बताया था, जो सिंगल क्रोशिया हमने यहाँ से डबल के बाद जो सिंगल क्रोशिया लिया था, यहीं से हम क्रोशे को इस तरीके से ऊपर नीचे कच्चा करते ना, ऐसे ले जाकर, ये देखिए इस तरीके से, और धागा ये जो हमारी चेन है इसको पकड़ के ऐसे खींच देंगे, बस ऐसे आपको डोरी डालनी है। तो ये देखिए हमने इस तरीके से डोरी डाल दी जो देखने में अच्छी भी लग रही है। और कान्हा जी को आप यहाँ पर कमर पे इस तरीके से फिटिंग करने के काम आएगी। अगर आप बटन नहीं लगाते जब भी ये इस तरीके से आप बांध सकते हो। तो आप चाहे इसको ऐसे पहनाइएगा, चाहे आप इसको ऐसे पहनाइएगा, ठीक है। ये फ्रंट टॉप और ये इस तरीके से एक कपड़े कैसे आ जाएगा, आप अगर डोरी को थोड़ा सा आगे पीछे करके निकाल लेते हो, ठीक है ना। तो ये देखिए ड्रेस हमारी बनके तैयार हो गई है और फ्लावर कितने सुंदर लग रहे हैं। तो ये हमारी आराम से तीन नंबर कान्हा जी को भी आप पहनाना सकते हो, लेकिन चोली आपको थोड़ी सी बड़ी, घेरा इतना जो है चल जाता है तीन से। मैं आपको नाप के दिखाती हूँ, काफ़ी बड़ा घेरा है तो, लेकिन ये, ये देखिए छः डायमीटर है इसका। तो चार जो होता है जीरो नंबर कान्हा जी का होता है, पाँच जो होता है दो को, तो ये छः आ रहा है, बड़ा ही आ रहा है। तो क्योंकि हमें बड़ा बनाना था, उनको बड़ा घेरा बनाना अच्छा लगता है, तो अपनी अपनी चॉइस होती है। तो देखिए कितनी प्यारी सी और कितनी इजी ड्रेस है, आपने देखा कितने फ्लावर कितने अच्छे लग रहे हैं, ठीक है ना। तो इसका कैप भी बना लेते हैं फटाफट। तो कैप बनाने के लिए हम इस तरीके से मैजिक रिंग बनाएंगे। अगर आपने मेरी वीडियो देखी होगी तो कैप आपको जीरो नंबर कान्हा जी की बहुत सी मिल जाएगी, फिर भी मैं इसके साथ का ऐसे बना देती हूँ, ठीक है। ऐसे हमने एक सिंगल क्रोशिया लिया, तो इस रिंग में से हमने इस तरीके से छः सिंगल क्रोशिया लेना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः, ठीक है। और इस धागे को पकड़ के ऐसे खींचेंगे तो ये आपस में जुड़ जाएगा। और जो फर्स्ट चेन थी यहाँ पर, ये यहाँ पर हम स्लिप स्टिच ले लेंगे। तो ये देखिए एक सर्कल सा बन गया, बस हमें यही चाहिए। और यहाँ से हम एक चेन लेंगे ठीक, एक चेन और ले लेंगे और हर चेन में से हम दो दो बार डबल क्रोशिया ले लेंगे, जिससे आपको निशानी सी याद रहेगी कि हाँ डबल क्रोशिया में वैसे तो पता नहीं चलता, कई बार सिंगल क्रोशिया में तो ज़्यादा भी स्टिच हो जाती। तो यहाँ पर हम इस तरीके से हर चेन में से दो दो लेंगे, दो स्टिच हो गई तो टोटल हमारी बारह स्टिच हो जाएंगी, एक और ये दो। तो ऐसे दो दो ले लेते हैं। तो ये हमने इस तरीके से दो दो स्टिच ले ली। यहाँ से ये जो फर्स्ट चेन है यहाँ से हम इसे आपस में जोड़ देंगे तो ये हमारा कुछ इस तरीके से बना है, ठीक है, कैप। अब हम हर चेन में से एक एक बार सिंगल क्रोशिया ले लेंगे। बारह स्टिच है ना, तो गिन के ले लीजिए आप ऐसे एक, क्योंकि बारह ही हमारी, दो तीन, इस तरीके से आप बारह स्टिच गिन के बनाएंगे तो कोई कम ज़्यादा नहीं होगी। तो देखिए इस तरीके से हमने सिंगल क्रोशिया ले लिया। अब यहाँ से हम स्लिप स्टिच लेके आपस में जोड़ देंगे और धागे को कर देंगे कट, क्योंकि अब हमें ये नहीं चाहिए। तो देखिए कितनी प्यारी सी गोल सी कैप बनी है। देखिए आराम से आपके एक दो नंबर कान्हा जी को आ जाएगी। इसकी शेप बहुत अच्छी आती है। अगर आपका हाथ ज़्यादा टाइट है तो आप इसको ग्यारह नंबर क्रोशिया से बना सकते हैं। ये जितने भी धागे हम इनको कट कर देंगे थोड़ा सा पक्का करके, ठीक है। तो देखिए अब हम ग्रीन कलर लगाएंगे तो कहीं से भी आप लगा लीजिए किसी भी चेन में से, और हमें ज़्यादा कुछ नहीं करना, सिर्फ हमें शेड देना है। तो इस तरीके से हमने ये लगा लिया और जो भी धागे हैं इनको दबाते हुए हम एक लाइन, ये बारह स्टिच है तो हर एक चेन में से हम एक एक बार सिंगल क्रोशिया ले लेंगे ग्रीन कलर से, ठीक है। इस तरीके से इसे दबा दीजिएगा और ऐसे देखिए धागे थोड़े से, ठीक है, ऐसे लेके हर चेन में से आपको एक एक सिंगल क्रोशिया ले लेना, आउटलाइन कर देनी है ग्रीन की, ये देखिए ऐसे, ठीक है। इस तरीके से आप आउटलाइन ले लेंगे और यहाँ पर जो स्लिप स्टिच लेके आपस में जोड़ के धागे को कट कर देंगे। तो देखिए अब हम यहाँ से कहीं से भी रेड कलर लगा लेंगे अपना। ये हमने एक चेन ले लिया, ठीक है, और इस चेन में से हम एक बार और सिंगल क्रोशिया लेंगे, तीन बार सिंगल क्रोशिया ले लेंगे, एक दो और ये तीन, तीन बार ले लिया हमने। और अगली चेन में से हम स्लिप स्टिच लेंगे ऐसे करके और इसे ऐसे निकाल देंगे, ठीक है। फिर अगली चेन में हम जाएंगे, तीन बार सिंगल क्रोशिया लेंगे, एक दो और ये तीन।
इसे दबा देंगे। फिर अगली चेन में हम स्लिप स्टिच, इस तरीके से बस हमने लेस टाइप का थोड़ा सा तैयार करना है, हल्का हल्का, ये बहुत छोटी कैप है। तो देखिए इस तरीके से बनाते हुए यहाँ पर आ गए हैं। यहाँ पर हमने स्लिप स्टिच ली और यहाँ से हमने शुरू किया था, तो ये ऊपर से यहाँ से हम इस तरीके से स्लिप स्टिच ले लेंगे, इसको इस तरीके से गोलाई में जोड़ देंगे, धागे को कर देंगे कट। तो ये देखिए कितनी प्यारी सी कैप बन के तैयार हुई है। इसको हम अंदर की तरफ से ले जाकर क्रोशे से या सुई की हेल्प से छुपा देंगे। तो देखिए हल्की हल्की सी हमने फ्रिल बनाई है सिर्फ इसको शो करने के लिए, क्योंकि ये देखिए तो आराम से ये देखिए कान्हा जी को आ जाएगी। तो ये हमारे एक से दो नंबर कान्हा जी के लिए हमने ड्रेस बना के तैयार की है, जो बहुत ही जल्दी बन गई है और देखने में बहुत ही खूबसूरत लग रही है। चाहे आप ऐसे ऐसे बनाइए चाहे ऐसे, तो जैसे भी आपका मन करे। देखिए कुछ पहन के ऐसे लगेंगे। तो मुझे उम्मीद है ये आपको ड्रेस अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो हमेशा की तरह वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Radhey Radhey.